जनजन के दिल का चहता बनूगा देता नहीं बेटा बनूगा क्या कुछ बोलना चाहते हैं इसके ज़िए यह बोलना चाहता हूँ कि मैं अभी नेता नहीं हूँ मैं तुम्हारा बेटा हूँ मैंने काम किया हूँ पहले आप लोग मुझे जानते हो मैंने 15 साल से सोशल वर्कर हूँ मैंने अम्बानी से लडाई लडी मैंने अल्दा के बंदे हर हॉस्पिटल में इलाज कराया जुमेटोस के बच्चों को इंसेंटिव दिलाया मैंने हिंदू-मुस्लिम जो करते थे उन लोग से लडाई की देखिए सिस्टम से लड़ना है सिस्टम में चेंज लाना है ब्रस्टाचारियों के खिलाफ लड़ना है तो सिस्टम में बैठना पुड़ेगा लोगों ने मुझे बिग बॉक्स में बहुत पसंद किया बिग बॉक्स देखते थे बहुत पसंद करते थे लेकिन मैं उरिजिनल बिग बॉक्स के घर में जाके आया हूँ जहां पर सिस्टम समझ में आता है कि एक्चुली सिस्टम है क्या तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे बाहर आके डर के बैठ जाने से अच्छा है थोड़ी बहुत जिन्दगी बची है तो लड़के मर जाते हैं मुझे ठ्रेटनिंग के फोन भी आ रहे है कि तुम अपना फॉर्म वापस ले लो बैठ जाओ ऐसा वैसा मैं लड़ाई लड़ने उतरा हूँ मैं लोगों का भला करने उतरा हूँ और मुझे भला करना है मैंने ये नेता रहके नहीं मैंने इंसान रहके भी किया हुए As an actor जब मैं था तो मैंने लड़ाई या रोड़ पे उतर के लड़ी आपको पता है मीडिया वाले की लड़की को जो अंदेरी इसमें हॉस्पिटल में साले चाल लाख रुपे के लिए उसको उसकी बेटी से मिलने नहीं दे रहे थे उसको छोड़ रहे नहीं थे आपको ये पता होगा यूटूब पे है वो सारे मीडिया वाले मुझे फोन किये मैंने जाके वो लड़की के लिए लड़ाई लड़ी मुझे पुलिस केस हुआ मैं जेल भी गया लेकिन मैं साले चाल लाख रुपे भर के उसको लेके आए वो मेरी भेन उसकी बच्ची दोनों मेरे लिए दुआये करते हैं सर मैं सिस्टम में आऊंगा तो कुछ कर पाऊंगा और मैं चाहता हूं कि लोग मेरा साथ दे मैं एक यंग और हेल्दी नेता हूं जो लडाई लड़ेगा ग्राउन पे उतर के लड़ेगा और घर घर जाके सबको समझाएगा कि हमें किस चीज की जरुवत है अभी हमें मंदीर मस्जीद ये चीजों की जरुवत नहीं अभी हमें स्कूल की जरुवत है बच्चे पढ़ेंगे तो उन्हें समझ में आएगा कौन से घर के अंदर ऐसा है कि आप देखिए मुझे बहुत सारे हिंदू मिलते है उन्होंने गीता नहीं पढ़ी बहुत सारे मुसल्मान मिलते हैं जिन्होंने खुरान नहीं पढ़ा तो एक्चुली में लोगों को धर्म क्या है वो पता ही नहीं है जब तुम पढ़ोगे तो पता चलेगा कि कोई गीता यह नहीं कहती कि तो मुसल्मानों को मार दो कोई कुरान में यह नहीं लिखा कुरान के अंदर यह लिखा ही नहीं है कि आप हिंदूओं को मार दो या मंदिर तोड़ दो यह इंसानों की बनाईवी चीज है इसको धरम पे ठोक के लोग राजनीती खेल रहे हैं तो आप तोड़ने की राजनीती बन कर दो जोड़ने की करो आप अगर जोड़ दे हिंदू-मुसल्मान सी किसाई को तो भारत देश कहां पहुंच सकता है अब जोड़ने कि नौ में उतर रहे हैं आप लोग के वर्ट करते हैं लोग आपको जांते हैं बहुत अच्छी पैच्छान है सिधे सिदे बीजेवी अगर जबीग सामें लड़ रहे हैं और बीजेवीक साम्च जब भी बीग कोई लड़ता है तो यह तो जेल जाता है यह पर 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 कोई तो कोई केस बनता है क्या इससे आप दरे हुए है या फिर आप इसके लिए तैयार बखड़े हैं मैं थैंक यू बोलना चाहूं मां उनसे कि देखिए मैं मेरे पर नौद दस जूटे मुकद में हैं जिसके कोई हाथ प्यारी नहीं है उसके बाद मैं जेल भी गया मैंने सहा भी मेरी फैमिली ने भी सहा क्या अपने राइट्स के लिए आवाज उठाना ये गलत है ये संविधान में मेरा हक है कि मुझे जो सही नहीं लगता मैं वो बोल सकता हूँ क्या आप मेरे बोलने से आपको इतना फर्क पड़ रहा है कि आप मुझे जेल में डाल दे रहे हूँ मैं बोलता रहूँगा मैं फिर आगया हूँ मैं फिर बोलूँगा मैं फिर लड़ूँगा मैं लड़ता रहूँगा कम से कम मुझे शर्म तो नहीं आएगी तो मैं सूने जाओंगा कि और यारे जास देश में तेरी भेहनों का बलाकार हो रहा था देश में लोग हिंदु वसल्मान कर रहे थे देश में पढ़े लिखे MBA किये वे बच्चे Zomato's में जाके वेटर बनके खाना दे रहे है उनके माबाब उनको बच्पन से अपनी जिन्दगी सेक्रिफाइस कर दी अपना खोन पसीने का पुरा कमाई निकाला उसको पढ़ाया और वो पढ़के उस लाइक है कि वो कई बड़ी जगा नौकरी कर सके उसको नौकरी निया वो Zomato's में अपने माबाब के सामने खाना लेके देने जा रहा है उस माबाब के दिल पे क्या बीत्ती है ना मैं जानता हूँ मैं भी एक बाप हूँ अपनी जिन्दगी की सारी कमाई लगा कि उसने अपने बच्चे को पढ़ाया और उसके बाद अगर वो Zomato's में जाके खाना दे रहा है ना वो ही Zomato's वाला इन से काम करा कि इनका इंसेंटिव भी नहीं दे रहा था मैंने लड़ाई लेके उनका इंसेंटिव दिलाया 5000 बच्चे वो 5000 आस भी बोले भाई तुमको इवोट करेंगे अभी लोग ये बोलेंगे एजास्ट खान या तो किसी को जीताने आया fighting किसी को हळाने आयाए मैं खूद यहां पर लड़के जीतने अया हूँ ना मैं किसी को हराने आया हूँ अरे यार मैंने प्लान बना के मेले का इलेक्शन लड़ा तो इन लोग को लगा यार इसको अंधेरी से आके वहाँ पे साले तीन जार वोट मिल गए निर्देली लड़के जोहाँ पे इसको इत्ती सारी ना मुझे पुलिस परमीशन दी अभी आप दोग देखने ना ना मुझ कि कई चीजों में परिशानी आईगी कि कल जाओं वहाँ पर आज ये है परसो वो है उसके बावजूद मैं साले तीन हजार वोट लिया था एमेले एलेक्शन में अब मैं महनत करूंगा तुकि इन्होंने मेरे 26 महीने तो ऐसे ही खराब कर दिये 23 महीना मेरे को यूनिवर्सिटी में भेज दिये दुनिया की सबसे खतरना जेल जहां पर छेसों की कैपेसिटी में चार हजार साले चार हजार लोगों को रखा जाता है खाना मतलब जानवर नहीं खाया है सोना एक के उपर एक आजमी सोता है तो ये सब चीजे मैं देख के आया हूँ तो अब मुझे डर नहीं लगता अब मुझे डर नहीं लगता किसी चीज से पहले भी नहीं लगता था लेकिन अब तो बिल्कुल नहीं लगता सिवाए मेरे अल्ला के मुझे उसको जवाब देना है और उन्होंने मुझे अंदर से कि ऐसा फिलिंग दिलवाया है कि अभी थोटी मोटी जिन्देगी बची है कुछ अच्छा कर ले जैसा तू करता था वैसा कर सेहत है अंदुरुस्ति है करूंगा इसलिए डंबल लिया हूं कि डंबल निशानी कि एक तो डंबल उठाने के लिए पहले तो दिमाग और ताकत चाहिए और उसके बाद तुम्हारे शरी में वो जान चाहिए वो इमान चाहिए कि तुम उसको उठा सको उसकी जिम्मेदारी उठा सको और वो तुम्हें सेहत देगा तो ब्रश्टाचारी जो चोर है जो लोगों को लूटते है जो गरीबों का खुन चूशते है जो गरीबों के नाम पर अपनी रोटी सेखते है उन लोगों के लिए ये मैं बना के आया हूँ ताके सौ लोग आ जाए तो मैं उनसे लड़ सकूँ और इनके लिए इनसाफ मान सकूँ चूश अब मैं जिस रास्ते पर हूँ तो वहां पर मुझे डराया जाएगा, धमकाया जाएगा, मुझे रोका जाएगा, मेरी फैमली को परिशान किया जाएगा, मुझे बदनाम किया जाएगा, अब और क्या बदनाम करोगे मुझे? सर लग जाने दो, देखो, वो तो जिल्लो मन्तुसा, वो तो इस्जो मन्तुसा, इस्जत और जिल्लत अल्ला के हाथ में है, बोले जाको राके साहिया मार सके ना कोई, ये लोग कुछ भी कर ले, ये मेरा कुछ नहीं बगाड सकेंगे, मेरी जो शुरुआत हुई कुरला में, जब मैं गया तो मुझे माओं ने ऐसा वेलकम किया कि हिंदू मुसल्मान का गेम ही खतम कर दिये वो, कि एक मेरी माँ यहां से आई, डाल भोस लेके, एक मेरी माँ वा गुजराती, वो भी और दोनों ने मेरे को दुआये दी, कि एजास हम तुमारे साथ है बटा, हम तुमे देखते आ रहे है, यूट्यूब पर इस पर तुमने करोना में इतना काम किया, तुमने कैंसर के पीडिट लोगों के लिए काम किया, तुमने हाट पेशन्ट लोगों के लिए काम किया, तुमने हॉस्पिटल की लड़ाई लड़ी, तुम जेल गए, सब पता है आम जनता को इसलिए ये लोग पोखला गए हैं अब ये लोग अंदर अंदर नीचे से मेरा नाम खराब करने की कोशिश करेंगे देखो नाम तुम्हें खुद कमाना पड़ता है बदनाम तुम्हें ये लोग कर देंगे इंके पाथ पूरी टीम है आप इस्तिती केजरी वाल जैसे कर दी ह केजरी वाल से अच्छी है या फिलाल तो अच्छी है उनको तो खैर अच्छे नेता है वो और देखिए यह वैसा ही है जेल भरो अंदोलंग अगर आप उनके साथ नहीं हो आप उनके खिलाफ हो तो हम 26 मेना काट के आए केजरिवाल जी हम मजे ले चुके ये चीज के हम ले चुके हैं उत्तर मध्य मुंबई मतब वही ही कियो और उसा क्या विसे सब्सक्राइब कोई जो लड़ता है तो कि कुछ म साथ मेरे साथ जो है वह एक स्पीरियंस लोग जुड़े होएं मेरे जो भाई लोग है जो कुरला मेरा एक बच्चा है सैफ जो मill information भाई है वो रोद 2000 बच्चों को खाना खिलाता है और वो मेरे अल्ला के बंदे NGO से ट्रेन होके मेरे साथ में है वो और मेरे साथ ऐसे कई लोग है जो अल्लेडी सोशल वरकर है जो ग्राउंड लेवल पर काम करते हैं और जिनको यह पता है कि एजास भाई गली गली जाके लोगों को समझा लेंगे कि मैं करना क्या चाहता हूं देखिए महाराज का मुद्दा छोटी जो यह जगा पढ़ाई बिजली पानी आप टॉइलेट देख लोगे ना इन लोग के गरीब लोगों के तो आप बोलोगे यह क्या यह मुझे तब समझ में आया जब मैं जेल गया जब मैं जेल में तीन टॉयलेट में तीन सो लोग जाते थे तब मुझे समझ में आया कि ये गंदगी ये बास इसके लिए कुछ करना चाहिए कौन जा रहा है कौन नेता नहीं जा रहा है अब मेरे में इतना गुदा है कि मैं वो टॉयलेट के अंदर टॉयलेट करके उनका दर्स समझ सकता हूँ कि जब पचात लोग खड़े लाइन में और तीन टॉयलेट है तो कैसा फील होता है मेरी लड़ाई थोड़ी लंबी है मुझे देखो बिल्डिंगों में रहने वालों को कोई प्रॉबलम नहीं है भाई यह आसू यह जजबात तुम बेचते हो गरीबों के हालात तुम बेचते हो भाई पिस्ता गरीब आत्मी है चाहे वो हिंदू और मुसल्मान और पिस्ता उसको ही है यह जो बिल्डिंग में रहते हैं यह सब लोग तो मजे ले रहे हैं उनको कौन सी लाइड की प्रॉबलम है भाई लाइड गी तो जनरेटर आ जाएगा आप पर्लूम की जिनी जीकों भी पर आया अगर आप जीव जाते हैं यह पहले तो मैं माइलाओ की सुरक्षा एड्यूकेशन और यह जो गरीबों के जो यह पानी के मसले है यह घरों के मसले है जो बिल्डर इनको बेवकूप बना देते है इनकी साइन्स लेके एसारे में इनके घर चीन लेते है इनको अंधेरी से कुरला से पहुचा देते है कुरला से सीधा पहुच जाते है यह मुम्रा यह साकीनाका से सीधा पहुच जाते है कहीं और मेरे को यह लड़ाई लड़नी है जिसमें बहुत सारे माफियाज और बिल्डर्स मिलके यह काम करते है गरीबों के घर चिन लेते हैं और उन गरीबों को पता नहीं कहा पहुँचा देते हैं उस लडाई में कोई भी नेता नहीं उतरता कभी आप मुझे एक नेता बता जीजिए वो लडाई में वो नेता हो क्योंकि बिल्डर और माफियास ये दोनों मिलके लैंड गरीबों का ले मैं अपने आपको इपनी चुनोती मानता हूं मेरे अंदर क्या कमिया है मैं उसको सही करके यह पूरे मेरी टीम के साथ महनत करूंगा मैं देखी नहीं रहा हूं लोग कहा जा रहे कौन से नारे लगा रहे क्या कर रहे अगर मैं उनको देखने बैड जाओंगा तो फिर मैं काम क्या करूंगा उन लोग मुझे जरूर देख रहे हैं ये समझ में आ रहा है मुझे अरे पार्टी मुझे लेना नहीं चाहती पवंजी देखिए पार्टी गोड़ों को रखना नहीं चाहरी घदो को भगाना चाहरी है और या तो फिर खचरों को भगा रही है घोड़े उनको पी कुई के घोड़ा भागेगा और जॉकी ठीक नहीं है घोड़ा भागा तो जॉकी गिर जाएगा तो इसलिए अंधा राजा और काना सिफाई ऐसा हो गया है देश को ये लोग क्या कर रहे हैं देश के चार पायों को पहले हिला रहे हैं अरे भाई इंडिया पाकिस्तान क हमें क्या करना रहे भाई पाकिस्तान में क्या हो रहा हमको इंडुस्तान में क्या रहा उससे लेना देना हमको हमारे बच्चों को नौकरिये नहीं है हमारे बच्चों को स्कूल नहीं है अस्पताल नहीं है बंबई के अंदर मैंने ऑस्पिटल के लिए काम किया तो मैंने द लोग जाते है और फिर बिल बनता है उनका वो फाइस्टार होटल है उदर कोई भी आता पिछे के रस्ते से ये वो बड़ी-बड़ी गाडिया ओपर बड़े-बड़े रूम है गरीब आदमी कहा जाएगा भाई वो केम्स में जाता है इधर जाता है वहां जाता है तो उसको अरे आप बैटिये लाइन में ये फॉर्म बरिये अरे गाली देने को मन करता है हमको पड़ा लिखा होता ये विचारा गरीब तो फॉर्म नहीं भर रहा होता तेरे को सिखा रहा होता तेरी डूटी क्या है वो तो पड़ा लिखा नहीं है वो अब तो उसको फॉर्म दे रह तो क्या हो रहा है मर रहा गरीब है मुझे गरीबों की लड़ाई लगनी है मुझे यह क्या बुलते उसको अपर क्लास I don't care about them लोग का सब चल रहा है उनलोग अपना टेक्स भर रहे खारे पी रहे चोरी कर रहे सब कर रहे I am concerned about these people जो अपने हक के लिए रो रहे है मर रहे है और अब इतना रो चुके है कि वो अपनी गुहार को भी नहीं उठा रहे है इतना दब चुके हो लोग इतना दबा दिया मैं उनलोग की आवास बनना चाहता हूँ चाहे हो दलीत हो मराठी हो मुसल्मान हो फलाना हो धिनका हो कोई भी हो वो हिंदुस्तानी होना मंगता है अच्छा एक बात बताओ अगर मैं तुम्हें 26 मिना एक जगा पे बिठा दू उसके बाद बोलू बहार आ जा तो तू ठकेगा रुकेगा नहीं रुकता आदमी भाई मैं अंदर इतना प्लान बना के आया हूना छे दिन आदमी एक जगा पे बढ़ जाए तो उसको ऐसा निकालेगे ना तो इसा भागेगा मालू मैं जानवर को गुफा में बन कर देते निकालते तो कैसा भागता हो अभी शेर को इन लोग ने गुफा में बन कर दिया था अब इन लोग खोले शेर को शेर अभी खाली दाढ़ेगा मैं काँ सोने वाला हूं भाई मेरको तो ऐसे भी इंसुम्निया है ये विमारी शारुक गान और अमिता बच्चन को है और हमारे प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी को भी है और वही इस मेर को भी है तो अब तू आप ये स्टार को बुलाई हैं जो खिले आपने लेवल पर मैथ करके वोट लूँगा बल पर बल अपना बल इसलिए लिया मैंने दममाल, समझे के नहीं समझे, I will fight, I will take my people, I will go to everybody and ask मुझे वोट दो, अगर आपको ठीक लगता है, मेरा यह प्लान है, मैं यह कर सकता हूँ, और मेरे साथ सब यंग लड़के है, स्पोर्ट जूते ले लिए हम लोगोंने सबने, रुकने का कोई शॉट नहीं है, और हम लोग साइकिल ले लेके सब जगा जाएंगे, जनता को तकलीफ नहीं होनी चीए, नहीं तो शीप्षेना और बीजेपी का रेली था, तो इन लोग आपस पे लड़ रहे है, पूरे पब पूलिक वहाँ पे एक एंबुलेंस थी, वह एंबुलेंस को निकल नहीं पाया, बच्चा पता नहीं कोई बिमार था उसमें, तो यह सब तकलीफ है, जनता को क्यों जनता के लिए कर रहे है, जनता को तकलीफ, अभी तो आई भी नहीं और तकलीफ चालू जनता को, अभी वो क्या रहेगा उसको एंबिलिएंस को जगा निहीं लोग लड़ते जा रहे पुलीस परेशान इनके वजे से क्या हमारे पुलीस वाले इसलिए है सिर्फ के इन लोग को रोक ते रहे लाटी लेके धक्ये दे ते रहे अरे तमीज से जाओ तमीज से आओ तो जनता को परिशान मत करो जनता को सपोर्ट करो जनता के लिए लड़ो और मैं जनता के लिए हूँ मैं गरीबों के लिए लड़ना चाहता हूँ और मैं लड़ोगा वाई एक बात बताओ कल सुबह तू और मैं उठेंगे लेकिन यह मालूम नहीं है अपने को तो वोट कितने आएंगे तिरे को अभी से कैसे बता हूं मैं क्या कोई बीचेपी का कोई नेता हूं क्या अगर आप जिस्ते हैं तो उसके बारे में जन्ता को बता कि नहीं क्या कर रहे हो अभी क्या कर रहे हो अभी क्या है देखो भाई यह सूबे पे बैठे ठेके दारे इन लोग जब आते है तो अब मैंने ना दुनिया देख ली यह लंडन अमेरिका यह वो वैसा वैसा सच बोलूँगा तुम लोगों को हर मॉडल खुबसूरत लड़की घुमाया उस टाइम पे हीरो के वाला फील था वो सब किया पाती किया नाचा गाया सब कुछ किया दुनिया देखी हर किसम की गा एक लालत सी मर गई है मेरी आर मैंने सब देख लिया हर मौसम हर कलर हर सब कुछ देखा मैंने और उसके बाद मैंने एक अंधेरा देखा और जो अंधेरे में मैं बैटा ना तो मिरेको उपर वाले ने बोला किया रहे समझ में आ रहा है कि तिरको अब मैं इसा बैठा हूँ इधर खटमल चल रहे ले इधर सब चिल्ला रहे पब्लीक लोग आपस में एक दुसरे को गाली दे रहे मुझे लग रहा है यार कहां पर आगया हूं मैं यार मेरा उपर वाला बोलता पब्लीक के लिए कुछ कर जैसा तुब करता था पहले अभी छोड़के तुव वापस क्या कर रहा है फिर मैंने जेल में लोगों के लिए चार सीट पढ़ना शुरू किया कि मैं जेल में लोगों की मदद कैसे कर सकता हूं जिनको चार सीट पढ़ना नी आ रहा था में उनकी चार सीट पढ़के उनको पॉइंट बता रहा था फिर जिनको अर्जी लिखना नहीं आ रहा था उनके लिए मैं अरजी यह लिगता था जितने भी बुजुर्ग लोग जो अंदर फशे हुए जिपो लोग भुल गे घर वाले भुल गे जज भी स्टेडी माइ सेंटेंस इस फिनिश स्टिल आम इंसाइड वो जज वो पढ़ के न वो और आदमी चार साल से अंदर है बोले इसकी एक साल किसा थी वो उसको तारीक पे नहीं भेजे तीन साल वो तीन साल तारीक पे नहीं गया तो वो छुटा भी नहीं बोलो याने कि अत्तर पर तारीक पर तारीक चिंदगी के चप 21 महीने बहुत कीमती होते द्यश के लिए कुछ करते हैं बहुत बहुत शुक्री आप बात ऐसी आई कि किसी पार्टी में जुड़ना है तब का तब देखेंगे पहले जीत तो जाए जीतने के बाद पता चलेगा क्या करेंगे जब इंडिमेंडन आदमी चल सकता है जब जीत सकता है तो फिर पार्टी में काई को जानेगा किसी बात कर रहे हो जानू खुद के बल पे जीत के आ रहे वागी इन लोग बोने हमारे पास आ जा रहे है चल रहे है अकेला भी तो आदमी सूट पहन के जा सकता है कि I am here sir I am also member of parla media तो मेरे भाईयों की हिसाब में है कि बाई ना diabetes है ना sugar है ना कोई बीमारी है अलहमदलिल्ला और ना कोई ऐसी कमजोरी है ना कोई डर है कि बीवी बच्चे सब अल्ला भरो से छोड़ दिया हूं मैं जो होगा देखा जाएगा लड़ाई लड़नी है जान जाएगी देखी जाएगी जो जाएगा देखी कि नहीं या रभी की सद्ट चोड़ दिया तो मैं छोड़ दूंगया क्या बात पिर रहा है अगा सब करेंगे ना भाई लेकिन देश की सेवा भी तो करें लोग क्या कर रहे एक ही चीज कर रहे काली देश में क्या हो रहा भूल जा रहे करें कचराई तो है फिको ना सुबा में वो उठाके जाएगा लोगों की सोच एसी हो गई है अरे हम लोग टेक्स भरते ना सुबच भारत विकास विकास खाली दोस्त लोग ही मिल रहे मेरे को भागी विकास हो रहा नहीं किसी का खाली दोस्त लोग मिलेगी है विकास है ये विकास बहल है ये विकास सिंदे है लेकिन लिकास नहीं है वोई नहीं रहा है जैसे पवन चली नहीं रहा है अब तो आयत होता मेरे MLA election में तु मेरे अल्ला के बंदे में तेरे से ज़्यादा मुझे कौन जानता है तेरे को ऐसा आके यहां पर बोलना चाहिए के अजास्कान क्या है वाई मैंने इसकी लड़ाई देखा हूँ तुमसे ज़्याद मुझे कौन जानता है मिस्टर पवाण को बढ़ाई आप मेरे को पांसे यार वोट काम आ जाएंगे अगर यह स्टार पचार प्राइब तैंक्यू यार चलो भाई बहुत काम है अब आप लोग क्याद में ए बाबा ये मत कर तेरे को कसा में बताता हूँ चैनल हो बताता हूँ अगे अगे बताता हूँ झाल झाल